Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरा ऑसम चैनल Thapa Technical पे। एंड आज हम देखने जा रहे हैं To Do List in JavaScript. जी हाँ गाइस, तो फाइनली 2024 आ चुका है। I know ये ऑलमोस्ट महीना खत्म होने वाला है, लेकिन मैंने आपसे प्रॉमिस किया कि मैं बहुत जल्द वर्ल्ड बेस्ट JavaScript Course लेके आने वाला हूँ। जैसे मैं Mongo D B, H T M L and C S S upload कर चुका हूँ। हालांकि JavaScript भी 16 घंटे का मैं बना चुका हूँ, but this is gonna be the updated version, जहाँ पे कोई भी लैग या कुछ रुकने वाला नहीं है। गलती से सिर्फ आधा घंटा इस वीडियो में कुछ पॉज हो गया है, पूरा कमेंट उसी से भरा हुआ है, जबकि ये वीडियो भी बेस्ट है, वन ऑफ द बेस्ट है ये। बट कोई नहीं, मैं 2024 का लेटेस्ट लेके आने वाला हूँ। एंड उसी सिलसिले में मैं गाइस में काम कर रहा था एंड मैंने सोचा कि you know बहुत सभी लोग क्या करते हैं, To-Do List बनाते हैं एज अ JavaScript Course बोल के, final project most of the time उनका To-Do List रहता है। बट मैंने सोचा है कि क्यों ना मैं To-Do List अभी आपको बता दूं, झलक दिखा दूं कि हम किस तरीके से कोर्स में काम करने वाले हैं। तो मैं एक प्रोजेक्ट लेके आया हूँ। सो ये वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि लेट्स से यहाँ पे एप्पल uh, मैं लिख देता हूँ और मैंगो लिख देता हूँ, ठीक है। ऑल राइट, मैंगो ऑलरेडी है। मैं अगर ऐड करने जाऊँगा तो वो ऐड नहीं होगा क्योंकि डुप्लीकेट वैल्यूज़ को हम ऐड नहीं करा सकते। उसी तरीके से अगर मैं ग्रेप्स लिखने जाता हूँ एंड ऐड करता हूँ, बूम गाइस सी वो ऐड हो जाता है। जब मैं होवर करता हूँ तो इसका कलर चेंज होता है। जब मैं ग्रेप्स क्या, चलो मैं ऑरेंज पे क्लिक कर दूंगा, ये देखो गाइस वो orange on the spot delete हो गया, नंबर भी चेंज हो गई। तो ये है ना बहुत ही ज़्यादा awesome. And the best part में जितना भी रिफ्रेश करूँ डेटा मुझे उधर ही मिलने वाला है। मैं इंस्पेक्ट पे चलता हूँ, we have this application, we have this local storage and you can clearly see कि मेरे टू डू डेटा पे मुझे ये तीन डेटा दिखाई दे रहा है, ठीक है। मतलब हमारे Local Storage पे ये डेटा सेव है, तो जब भी आप इसको ओपन करोगे वापस से आपको मिलने वाला, तो ये बहुत ही ऑसम चीज़ होने वाली है। चलो ठीक है गाइस, एंड बहुत कुछ आपको सीखने मिलने वाला है, वीडियो के एंड तक देखिएगा। And are you excited JavaScript course को लेके, तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमें 7 लाख सब्सक्राइबर जल्द से जल्द कंप्लीट करना है। एंड एक और ऑसम न्यूज़ मैं बहुत जल्द शेयर करूँगा, एंड that is React का सीरीज भी मैं बहुत जल्द लेके आने वाला हूँ, अपडेटेड 2024 रिएक्ट सीरीज। तो guys JavaScript course and then React series, तो मज़ा आने वाला। तो इसी बात पे लाइक शेयर कर दीजिएगा, नीचे लिख दीजिएगा वी आर वेटिंग या जो भी आपको मन हो, एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। सो, uh, आप ये इनको भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, HTML course, Mongo DB, मन सीरीज एंड ऑल रिएक्ट सब कुछ है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ। सिंपल हमें सिर्फ एक फाइल चाहिए होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have HTML file simple, and मेरे पास कुछ स्टाइल है, नाम का स्टाइल है, खाली नाम का स्टाइल है, तो मैं सिर्फ कॉपी कर लेता हूँ। एंड ए टू जेड जो होगा ना, मैं पूरा लॉजिक आज आपके साथ मस्त शेयर करने वाला हूँ, सो ध्यान से देखिएगा। सो व्हाट वी नीड, हमारे पास क्या है यहाँ पे, we have To-Do List, एक हेडिंग हुई है, एक इनपुट फील्ड, एक बटन, एंड then नीचे लिस्ट हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, लेट्स गो विथ एच वन ही चल देते हैं, क्यों है ना। मैं uh, यहाँ पे चल रहा हूँ, इसको हटा रहा हूँ।
ठीक है, let's go with one form. Form में एक्शन की हमें कोई नीड नहीं है, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। चलो ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ, अब हम इसके कोई बिल्कुल भी नीड नहीं है। ऑलराइट, सो फॉर्म में what we will do, we need one div जिसके अंदर होगा एक हमारा input field, type will be text, value as it is हमें रखना है। इसके बाद होगा वी हैव button, हालांकि यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते थे बट मैंने एक बटन रखा हुआ है एंड मैं यहाँ पे Add Todo कर देता हूँ या ऐड लिस्ट, कुछ भी आप लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। एंड यहाँ पे आप एक क्लास दे दीजिए, लेट से मैंने एक बटन क्लास इसको दे दी। सो इसको मैं दे देता हूँ गाइस टू डू वैल्यू, ठीक है, आप कुछ भी दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, to do value. Alright, so now अब मैं कंट्रोल सेव कर रहा हूँ, इसको गो लाइव पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो कुछ अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बट मैं जे आई मीन मुझे ये नहीं चाहिए, you know मुझे चाहिए ये, ठीक है। And by the way PPT आपको दिखाई दे रहा है, ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है हमारा पीपीटी, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा गाइस। ये बेसिकली हमारा जो मेन कोर्स होगा उसके लिए है ये। मैं यहाँ पे स्वाइप कर देता हूँ तो आप देख सकते हो, अगर मैं आपको एरे इस तरीके से बताऊँगा तो गाइस क्या मज़ा आएगा आपको, है ना, कि एक कंटेनर होता है एंड ऑल, तो मतलब मैं बिना बोले भी आप समझ जाओगे कि एरे का क्या मतलब होता है। तो बहुत मज़ा आने वाला है आपको, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, थोड़ा सा समय लग रहा है, I am really sorry, but बहुत मज़ा आएगा, एकदम एडवांस एंड सबसे बेस्ट होने वाला अभी तक का, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कुछ मुझे अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है, सिंपल, ठीक है। ऑलराइट, अब यहाँ पे यूजर कुछ भी लिखता है एंड Add Todo पे क्लिक करता है तो डेटा यहाँ पे ऐड हो जाना चाहिए, ठीक है, ये सिंपल सा है। तो मुझे इसका रेफरेंस लगेगा, मुझे इसका रेफरेंस लगेगा एंड फिर इस पर एक इवेंट भी मुझे ऐड करना है। तो सबसे पहले हम इनका रेफरेंस ले लेते हैं, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए, एंड मैं चाहता हूँ आप भी मेरे साथ साइड बाय साइड कीजिए। एंड यहाँ पे मुझे एक डिव ले लेता हूँ मैं, एंड यहाँ पे मैं एक क्लास दे देता हूँ To Do List, लिस्ट बोल के, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, हमारे वो जो to do one by one इस, इस डिव के अंदर आएंगे, तो उसके लिए उस आई मीन उसको पाने के भी डिफरेंट तरीके, लेट मी टेल यू, इसको मैंने पांच तरीके उससे बनाया था, like five different approach, basically अलग अलग कोड करके मैंने इसको बनाया, बट मुझे जो सही लगा मैं वो अब आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो बॉटम पे चलते हैं, इधर यू कैन डायरेक्टली राइट, खाली रेफरेंस दे सकते हो, बट मैं यहीं पर स्क्रिप्ट भी लिख देता हूँ, ठीक है। इतना कुछ ज़्यादा नहीं है, बट हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है एंड बहुत सारी चीज़ें नया सीखने मिलने वाला है। तो so guys what we will do, will go document dot query selector and ये एक क्लास है, तो वी हैव टू डू, वैसे तो ऑप्शन आ जाना चाहिए बट ठीक है कोई बात नहीं। सो, ये जो To-Do List है वो मैं यहाँ पे पास कर दे रहा हूँ, ठीक है। मैंने उसका रेफरेंस ले ली, मुझे वैल्यू का भी रेफरेंस लगेगा। So we have a const and मैंने लिस्ट वैल्यू रखा हुआ है, चलो ठीक है। We have a document dot it's a query selector, ठीक है। अगर आप directly get element by class name करते हैं तो फिर वो एरे बेसिकली फिर थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है उसको एक्सेस कराने में। क्वेरी सिलेक्टर बहुत ईजी है, तो it's a to do and then value, perfect. So now मेरे पास इसका रेफरेंस है, मेरे पास इसका रेफरेंस है। अब मुझे इस बटन पे जब भी कोई करेगा क्लिक, इसकी वैल्यू मुझे वहाँ पे ऐड करनी है, सिंपल। तो ये देखो बटन है ना, यहाँ पे ध्यान से देखना मैं क्या करता हूँ। हालांकि मैं चाहूँ तो उसका भी रेफरेंस लेके फिर उस रेफरेंस में मैं ऐड इवेंट लिसनर ऐड कर सकता था, बट मैं क्या कर सकता हूँ पता है, document dot query selector dot button में डायरेक्टली यहाँ पे भी वो हमारा जो ऐड इवेंट लिसनर है वो ऐड कर सकता हूँ। यहाँ पे पहला जो इसका आर्गूमेंट होता है वो आपको इवेंट पास करना है, क्या क्लिक करना है या ऑन सबमिट। हालांकि आप ऑन सबमिट भी कर सकते हो क्योंकि बाय डिफॉल्ट ऑन सबमिट ही रहता है। Even if you I mean अगर आप चाहते हो तो आप इसमें इवेंट डेलीगेशन भी यूज़ कर सकते हो, जहाँ पे डायरेक्टली चिल्ड्रन को data I mean event handler pass करने से बेटर आप डायरेक्टली पेरेंट पे एक इवेंट पास करा दो एंड चाइल्ड पे वो अगर क्लिक होता है तो बाय डिफॉल्ट वो आपका कैप जो बबलिंग फेस होता है। uh, चलो कोई नहीं, ये मैं आपको कोर्स में बताऊंगा एंड ठीक ही ईजी है ये। हालांकि मैं इवेंट डेलीगेशन यूज़ करने वाला हूँ, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सो क्लिक, अब जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा है ना, तो मुझे क्या करना है, मुझे एक फंक्शन को कॉल करना है। मुझे क्या करना है, मुझे एक फंक्शन कॉल करना है एंड उसका मैं नाम दे देता हूँ, ठीक है। एंड मैं फंक्शन इस तरीके से कॉल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको फंक्शन का ये जो दिखाई दे रहा है पैरेंथेसिस पास करना पड़ता है। अगर आप फैट एरो फंक्शन या कॉल बैक फंक्शन अगर यूज़ नहीं करते तो ये लाइक डायरेक्टली भी आप यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते थे, लाइक डायरेक्टली आप इसको, आप चाहो तो ये भी कर सकते थे, आई मीन आपको फिर ये नहीं लिखना, आप इस तरीके से भी कर सकते थे, ठीक है। तो but I guess somewhere this is more I mean easy to use, क्योंकि कल के दिन अगर मुझे कुछ आर्गूमेंट पैरामीटर पास करना रहा तो मैं ईजिली यहाँ पे कर सकता हूँ। चलो ठीक है, ये तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से हो गया। अब मुझे ये जो फंक्शन है इसको डिफाइन करना पड़ेगा। इसका मेन मकसद ये है कि जब भी कोई बटन पे क्लिक करता है, right, const at not this part add to do list, ठीक है, इस तरीके से। एंड मैं यहाँ पे console dot log hello J S best course recap या आई मीन छोड़ो इतने में लिख देता हूँ। एंड यहाँ पे अब मैं आपको एक प्रॉब्लम होगी वो बताता हूँ, ठीक है। मैं चलता हूँ मेरे इंस्पेक्ट पे, मैं चलता हूँ मेरे कंसोल पे, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ। मैं यहाँ पे कुछ भी लिखूंगा, ऐड टू डू करूँगा तो देखो मेरे को थोड़ी देर के लिए तो वो कंसोल पे आया था बट वो चला गया। And do you know the reason why? उसके पीछे का रीज़न एक सिंपल ये है, जब भी आप फॉर्म यूज़ करते हो बाय डिफॉल्ट वो आपके पेज को रेंडर कर देता है या रिफ्रेश कर देता है, आई मीन आप देख सकते हो, ठीक है। तो वो एक डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है फॉर्म का जो कि HTML हमें प्रोवाइड करती है। But when it comes to JavaScript का पार्ट जब हम कर रहे हैं फॉर्म के साथ, मुझे तो भाई डेटा थोड़ी कहीं पास में भेजना है। आई I mean mean, इसका काम क्या होता है, डेटा कहीं पे भी भेजना है या कुछ भी करना है ना, फॉर्म में जो एक एक्शन होता है मुझे उसको प्रिवेंट करना है, मुझे वो पार्ट नहीं चाहिए। सो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे एक इवेंट पास कर सकता हूँ मैं इसको एक इवेंट पास करा सकता हूँ। मैं डायरेक्टली चाहूँ तो यहाँ पे इस तरीके से उस ई को बेसिकली आर्गूमेंट को यहाँ पे एज ए पैरामीटर गेट करके इवेंट डॉट प्रीवेंट प्री वेंट इस तरीके से आप डिफ़ॉल्ट लिख सकते हो। सो ये अगर आप कर देते हो, इसको एक बार बैक करना पड़ेगा आपको, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हो क्वेश्चन मार्क दिखाई दे रहा है, उसको मैं हटा रहा हूँ। चलो ठीक है, अब मैं अगर कंसोल पे चलता हूँ, inspect, we have this console. मैं यहाँ पे कुछ भी लिख के मैं अगर Add Todo करूँगा, हेलो जेस, मुझे ये डेटा आ रहा है। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। अब डेटा दिखाने के बदले मुझे क्या करना है कि मुझे यहाँ पे वो इस तरीके से दिखाना है बॉटम पे, ठीक है। तो देखो इसके अंदर चलते हैं, इसको मैं कमेंट कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मुझे अब एक एक डेटा करके यहाँ पे दिखाना है। मैं वापस यहाँ पे ऑरेंज ऐड कर देता हूँ। तो द मोमेंट ऑरेंज ऐड करूँगा, इन रियलिटी क्या हो रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखो वी हैव दिस फॉर्म, ये To-Do List हमारे पास भी है, लेकिन अभी फिलहाल यहाँ पे तीन लिस्ट है। मैं द मोमेंट ऐड करूँगा, इस जगह पे देखना है, यहाँ पे मैं अगर ऐड करता हूँ एंड बूम गाइस एक और ऐड हो गया। कहने का मतलब ये है कि जहाँ पहले मेरे पास सिर्फ तीन लिस्ट थे, now we have one more extra list जो कि ठीक उनके नीचे ऐड हो गया है इस तरीके से। तो मुझे लिस्ट एल आई जो है उसको क्रिएट करना है, ठीक है, एंड उसके अंदर वो डेटा को मुझे ऐड कराना है, ठीक है। तो वो कैसे होगा, देखो ये मेरा एक पार्ट है, लेट्स क्रिएट वन एल आई। कैसे कर सकते हैं, ये सोचने वाली बात है गाइस। अब आप सोचो कि मुझे एक एल आई चाहिए, आप क्या कर सकते हो उसके लिए, क्या कर सकते हो? अब आपके दिमाग में मैं भी यहाँ पे मैं चलो मैं एक एल आई बना देता हूँ, या आप अगर वो इनर HTML का सोच रहे हो, या अगर आप इंसर्ट एडजेसेंट एलिमेंट करके कुछ सोच रहे हो, हाँ वो सब कर सकते हो। लेकिन अगर आपने डोम पढ़ा होगा you know, तो आप बहुत इजीली एल आई क्रिएट कर सकते हो। कैसे? Let's have a const L I element, आप लिख दीजिए एल आई एलिमेंट, ठीक है, स्पेलिंग सही लिख दीजिए बस, एल आई एलिमेंट, ये मान नहीं रहा वैसे L I element spelling, but कोई नहीं। L I element, we have a document dot create element, हमारे पास एक मेथड है you know जो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करता है, मैंने एल आई पास कर दी, ठीक है। उस एल आई के अंदर मुझे एक टेक्स्ट ऐड करना है, सो मैं इनर टेक्स्ट या बेसिकली अगर आप इनर HTML कल के दिन कुछ उल्टा फुल्टा भी ऐड करना रहा बेसिकली HTML रिलेटेड, तो वो ज़्यादा आपको ईजी गिरेगा। तो मैं इनर HTML में यहाँ पे ऐड करने जा रहा हूँ। अब इनर HTML में मुझे यूज़र ने यहाँ पे जो टाइप किया होगा वो डेटा मुझे यहाँ पे चाहिए। अब यूज़र ने यहाँ पे क्या टाइप किया वो मुझे कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा? वो मुझे पता चलेगा by the I mean with the help of this reference to do value. Here we have this to do value. इस लिस्ट वैल्यू के अंदर है ना मेरे पास ऑलरेडी अगर मैं वैल्यू एट्रीब्यूट को टारगेट करता हूँ तो मुझे डेटा मिल जाएगा। अब ये जो एल आई मैंने क्रिएट की उसके अंदर जो मैंने वैल्यू ऐड करा दी वो मुझे कहाँ चाहिए, वो मुझे लगने वाला है मेरे इसके अंदर, ये जो To-Do List है इस डिप के अंदर मुझे मेरा ये एल आई इस तरीके से चाहिए विथ ऑरेंज करके वैल्यू, राइट, इस तरीके से।
तो ये जो पार्ट इसके अंदर आ जाए उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। अब ये दूसरी चीज़ है, समझ रहे हो। तो one by one step by step आपको जाना है, आपको एक ही बार में एंड पॉइंट या एंड रिजल्ट नहीं देखना, जस्ट आपको एट अ टाइम एक स्टेप को फॉलो करना है। मैंने डेटा गेट कर ली, बेसिकली मैंने एक एल आई क्रिएट कर लिया, उस एल आई में मैंने डेटा भी ऐड करा दी। अब बस किसी तरीके से ये जो पार्ट है मुझे इस डिप के अंदर यहाँ पे ऐड कराना है एज ए चिल्ड्रेन। हम क्या कर सकते हैं ये अब आपको सोचना होगा। मल्टीपल, भले आपको एक घंटा तो नहीं लगना चाहिए, बट हाँ दस पंद्रह मिनट आप सोचिए कि आप क्या कर सकते हो। एक सिंपल तो ये है कि मैंने ऑलरेडी इसका रेफरेंस ली है, राइट। एंड uh, कोई भी पेरेंट के अंदर अगर आपको चिल्ड्रन ऐड करना रहा, then we have one property called append child या अपेंड आप लिख सकते हो। सिंपल आप अपेंड लिख दीजिए एंड यहाँ पे अभी आपने जो एलिमेंट ऐड की उसको ऐड कर दीजिए, ख़त्म। हम स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं, right. Like L I create की, वैल्यू उसमें इंसर्ट कर दी एंड उसको हमने अपेंड उसमें ऐड कर दिया। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये हमारा ओरिजिनल है, मैं अगर यहाँ पे एप्पल लिखता हूँ एंड Add Todo करता हूँ एंड देखो L I is not define करके मुझे एक प्रॉब्लम आ रहा है एंड मुझे ये देखना है कि ये जो L I is not define आ रहा है ये कहाँ से आ रहा है, ओवर here. ओ सॉरी, यहाँ पे मैंने एल आई जो लिखा है, मुझे एल आई नहीं, मुझे यहाँ पे एल आई एलिमेंट लिखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने जो एलिमेंट क्रिएट की है उस एलिमेंट में मुझे उस वैल्यू को इंसर्ट करना है एंड then उसको मुझे अपेंड करना है। दिस इज इट, ठीक है। अब मैं कंसोल पे चल रहा हूँ, एप्पल, एंड मैं अब Add Todo करता हूँ, बूम गाइस सी एप्पल आ गया, ठीक है। एप्पल छोड़ो, मैं करता हूँ ऑरेंज, ठीक है, ऑरेंज ऑरेंज है ना। अब मैं Add Todo करता हूँ, ये देखो मुझे ऑरेंज भी आ रहा है। थोड़ा सा और जूम, एक सेकेंड जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। अब यहाँ पे मैंगो है, मैं मैंगो क्लिक करता हूँ, मुझे मैंगो आ रहा है। मैं वापस से मैंगो पे क्लिक करूँगा, मैंगो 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 आता जाएगा। तो एक चीज़ तो है कि कितना ईजी है To-Do List क्रिएट करना, but there are many problem जो हम हमको टैकल करना ज़रूरी है, राइट। अगर ये इतना ईजी होता हर कोई अपने JavaScript के कोर्स का मेन प्रोजेक्ट इसको नहीं बनाता। ऑब्वियसली द मोमेंट इसको मैं रिफ्रेश करूँगा डेटा चला जाएगा, राइट, चला गया, क्योंकि ये कहीं सेव नहीं था। अब आप बोलोगे माय गॉड इतनी मेहनत से मैंने To-Do List बनाई, अब गायब हो, और आप भूल गए कि मेरे क्या था To-Do List, ठीक है। दूसरा प्रॉब्लम आप देख सकते हो, एप्पल एप्पल एप्पल, भाई एक चीज़ हो गया, क्यों हम डुप्लीकेट रिपीट कर रहे हैं यहाँ पे। एंड दूसरा द मोमेंट मैं add to Add Todo करता हूँ वो डेटा वहीं पर ही है, मुझे वो भी एम्प्टी चाहिए। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। अब हम एक काम करते हैं, सबसे पहले एक प्रॉब्लम को टैकल कर लेते हैं एंड that is कि ये जो डेटा है उसको हम पहले तो Local Storage में ऐड कर देते हैं। हमारा सेकंड स्टेप अभी है मेन वाला, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं, देखो ये तो हमारा डेटा है, ये जो डेटा मुझे मिलता है इसको मुझे Local Storage पे स्टोर करना है, ठीक है। तो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे एक लेट्स से ये जब भी कोई Add Todo पे क्लिक करेगा ऑब्वियसली मुझे फंक्शन को तो कॉल करना ही है नो मैटर व्हाट, बट मुझे इसके नीचे, क्योंकि वो Local Storage पे क्लिक आई मीन सेव तो होना ही चाहिए ना। सो uh, एक फंक्शन कॉल कर लेते हैं Local Storage, ठीक है। ये मैं इस तरीके से पास कर रहा हूँ एंड ये जो वैल्यू है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। मैंने इस तरीके से पेस्ट कर दी। अब ये जो फंक्शन है मैं इसके ऊपर पे डिफाइन कर रहा हूँ, ये वाली जो फंक्शन है। सो कॉन्स्ट, ये फंक्शन का नाम, ये उसका पैरामीटर होने जा रहा है एंड ये जो वैल्यू थी मैं यहाँ पे वैल्यू लिख देता हूँ खाली, है ना, या टू डू लिख देता हूँ, चलो टू डू, सिर्फ टू डू लिख देता हूँ। एंड मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मुझे रिटर्न करना होगा एंड that is, आप डायरेक्टली डेटा को ना एज इट इज़ नहीं डाल सकते, बट पहले मैं बता दूँ बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। बाय डिफ़ॉल्ट हमें Local Storage मिलता ही मिलता है। सो Local Storage में अगर कुछ भी डेटा ऐड करना हो तो सेट आइटम सिंपल है, आपको दो आर्गूमेंट पास करनी, that is one is your key जो कि आपका एक स्ट्रिंग होगा and then value, key and then value, ठीक है। और तो कैसे की में आप कुछ भी लिख दीजिए, मैंने क्या लिखा है यहाँ पे टू डू डेटा लिखा है। सो मैं to do data, to do data क्या लिखूँ मैं, टू डू यूट्यूब लिख देता हूँ क्योंकि यूट्यूब के लिए बना रहा हूँ ना। एक कॉमा आपको देना है, यहाँ पे अब आपको वैल्यू पास करनी है to do, this is it. So guys अब ना यहाँ पे अब आपको एक चीज़ बहुत ध्यान में रखना है, डैट इज़ जब भी आप डेटा पास करते हो ना Local Storage में, वो ऑलवेज आपकी स्ट्रिंग फॉर्मेट में होना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमारा ये जो डेटा है इसको मैं रैप करने जा रहा हूँ एंड यहाँ पे here we have a JSON dot stringify, this is it. तो इस तरीके से आपको आपका डेटा जेसन डॉट स्ट्रिंगी फॉर्मेट में पास करना पड़ेगा एंड ये आपका काम अब हो गया है, ठीक है। एंड यहाँ पे तो मैं डेटा गेट कर ही रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम है नहीं मुझे। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ कंसोल पे, ठीक है, इसको मैं एक बार हटा रहा हूँ, चलो खैर कोई नहीं, मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ आप लोगों को एप्लीकेशन पे। आ, एक बार मैं यहाँ पे लिख देता हूँ apple add to do, here we have a apple and ये एप्पल कहाँ से मिल रहा है, over here. So here we have a apple and ये स्ट्रिंग फॉर्मेट में मुझे आ गया बराबर, ठीक है। अब वो प्रॉब्लम क्या है ना कि अगर मैं मैंगो लिखता हूँ एंड मैं Add Todo पे क्लिक करता हूँ तो वो एप्पल के बदले वो मैंगो हो गया। तो ये जो एक प्रॉब्लम है गाइस एज अ बिगिनर ये सबको आता है। तो अब यहाँ पे अब आपको ये सोचना है यार मैं जब भी डेटा ऐड कर रहा हूँ तो वो जो मेरा प्रीवियस डेटा है उसको वो जस्ट रिप्लेस कर दे रहा है। मुझे तो रिप्लेस नहीं चाहिए था, मुझे तो डेटा कुछ इस तरीके से चाहिए था। यहाँ पे आप जो देख रहे हो एप्पल फिर मैंगो फिर ग्रेप्स, ताकि मैं with the help of loop you know, चाहे वो फॉर ईच हो या मैप, मैं वन बाय वन डेटा दिखा सकूँ। बट मेरे इस केस में तो मैं अब वो कर नहीं पाऊंगा क्योंकि मैं अगेन यहाँ पे अब ऑरेंज या कुछ भी लिख दूँ, पी रेंज हो गया <laughs> बट जो भी वो डेटा चेंज हो जा रहा है। तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, मैं आपको सिंपल ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक नहीं है ये, अब आपको सीखना ही पड़ेगा, एज अ बिगिनर आपको इसमें मास्टर करना है। एंड सिंपल लॉजिक ये है कि Local Storage में जब आप data get I mean upload कर रहे हो, बेसिकली स्टोर कर रहे हो, एंड अब अगर इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो ये डेटा तो चला गया, लेकिन जो मेरा लास्ट एलिमेंट था वो मेरे Local Storage पे अभी भी स्टोर्ड है यहाँ पे, है ना। मेरा जो लास्ट डेटा था अभी भी यहाँ पे स्टोर्ड है। तो हम क्या चाहते हैं, जब हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो Local Storage में जो मेरी डेटा है वो मुझे यहाँ पे चाहिए एंड उसको मैं जब भी कोई फर्स्ट टाइम मेरे पेज को विजिट करेगा तो वो Local Storage का डेटा मुझे यहाँ पे डिस्प्ले कराना है। अब डेटा को डिस्प्ले कराने से पहले मेरे पास एक चीज़ होना ज़रूरी है and that is local storage का डेटा मेरे पास होना चाहिए। एंड वंस वो डेटा मुझे मिलता है फिर उसको मैं लूप चला के यहाँ पे डेटा दिखा दूंगा। तो अब मेरा सेकंड स्टेप, सेकंड बोलूँगा, now it's a third step कि Local Storage में जो डेटा आपने ऐड करी अब मुझे उसको गेट करना है, ठीक है। तो कैसे होगा, देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं एक new To Do List value करके uh, एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ और मैं एम्प्टी एरे दे रहा हूँ। मैं बेसिकली जो भी डेटा मेरे Local Storage से मिलेगा मैं यहाँ पे उसको ऐड कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे चल के एक न्यू फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, कॉन्स्ट, ठीक है। आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, get To Do List from local storage, ठीक है। एंड ये इजी होगा, इतना डिफिकल्ट नहीं है। मैं रिटर्न कर दे रहा हूँ जो भी डेटा मुझे Local Storage से मिलता है। It's a local storage dot add करने के लिए we have a get item, sorry set item, and get करने के लिए we have a get item. सिर्फ दो ही मेथड है जो आपको ऐड रख, आई मीन याद रखना है। यहाँ पे आपको की पास कर देना है and that is nothing but this is it, ठीक है। अब देखो ना, जब हम उसको ऐड कर रहे थे तब मैंने उसको कन्वर्ट कर दिया था इनटू स्ट्रिंग। अब मुझे स्ट्रिंग में तो नहीं चाहिए, मुझे तो इधर जो उसका ओरिजिनल फॉर्मेट था मुझे उसमें मेरा डेटा चाहिए होगा, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं ना, हमारा ये जो कंप्लीट डेटा जो भी मुझे मिल रहा है इधर एक वेरिएबल में ऐड करके देन उसको कन्वर्ट करो, या डायरेक्टली जब आप डेटा गेट करो यहीं पर ही आप लिख दो इस तरीके से JSON dot and then parse, this is it. I hope अब आपका ये Local Storage का कॉन्सेप्ट एंड ये स्ट्रिंगिफाई हमें कब लिखना चाहिए एंड देन ये पार्स कब लिखना चाहिए, ये अब आपका एकदम क्लियर हो गया, ठीक है। ऑलराइट, अब डेटा ऐड करने से पहले अब हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है एंड that is सबसे पहले तो ये देखो, अगर मैं कुछ भी ना लिखूँ ना फिर भी वो डेटा ऐड हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे एक एम्प्टी स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है, एक एम्प्टी स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है। अब आप इसमें वैलिडेशन ऐड कर सकते हो, इफ़ हमारा जो इनपुट का value if it's empty add मत करो, रिटर्न बाहर निकल जाओ, कुछ ये फंक्शन आप कर सकते हो। या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे अब आप ये दिखा सकते हो कि हाँ अगर एकदम एम्प्टी है, बिल्कुल भी कुछ लिखा नहीं है, तो अब ये Add Todo पे काम ही मत कराओ, उसके अंदर का जो ऑपरेशन है उसको परफॉर्म ही मत होने दो। तो ये बहुत सारे तरीके हैं इसको करने के। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि मैंने अब चार पांच तरीके से इसको किया है ना, जो मुझे सही लगा मैं वो बता रहा हूँ। तो उसी तरीके से आप भी वही कोशिश कीजिए कि अगर एक एम्प्टी आई मीन एक इनपुट फील्ड है वो टोटली एम्प्टी है, या चलो ठीक है किसी ने कुछ स्पेस भी लिख दिया है ना, तो उसके बावजूद आई मीन बावजूद भी मुझे वो तो नहीं चाहिए वहाँ पे, राइट। तो उसके लिए अब हम क्या कर सकते हैं JavaScript में, कितने तरीके हैं जिसके मदद से मैं ये पावर पा सकता हूँ या ये फंक्शनैलिटी को गेट कर सकता हूँ कि वो ऐड ना हो, ये अब आपको सोचना है। आपको अलग अलग तरीके इंप्लीमेंट करने होंगे। इसी तरीके से आप अपना जो लॉजिक है उसको बिल्ड कर सकते हो। सो, हमारा जो वर्ल्ड बेस्ट JavaScript Course होगा वो सब कुछ ऐसे ही होगा। एक एक छोटी छोटी चीज़ को हम चार पांच तरीके से कर सकते हैं, तो उसमें कौन सा बेटर रहेगा वो हम करने वाले हैं, ठीक है। अब इसमें देखो करने के बहुत तरीके, सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ये To-Do List जो है, ठीक है, इस पर मुझे वो वैल्यू चाहिए होगा, इस पर इक्वल टू वो जो get To-Do List from Local Storage है वो मैं कर रहा हूँ। एंड हाँ, एक चीज़ याद रखना, मे बी ये हो सकता है कि फॉर द फर्स्ट टाइम वो डेटा हो ही ना हमारे Local Storage पे, ये प्रॉब्लम आएगा आपको। तो मैं अभी से बता देता हूँ, मैं यहाँ पे एक एम्प्टी एरे पास कर दे रहा हूँ ताकि डेटा अगर प्रेजेंट ना हो तो भाई मेरा To-Do List वैल्यू जो है एटलीस्ट एक एम्प्टी वैल्यू गेट कर ले यहाँ से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, एटलीस्ट अनडिफाइंड वाली प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। दिस इज इट, ठीक है। अब यहाँ पे इफ ध्यान से देखना, एंड एक काम करता हूँ, मेरा ये जो, आ, ये जो डेटा है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ ओवर here, है ना, एक सेकेंड, दो बार कॉपी हो गया गलती से। तो मैं क्या चाहता हूँ, let new to do will be equal to this is it, ठीक है। मैं कुछ एक सेकेंड, ये ऐसा नहीं चाहिए था, ऐसा चाहिए था। एंड बाय द वे इसके कारण हो रहा ऑटोमेटिक, या अब ना, अब ठीक हो गया। मैं क्या चाह रहा था कि ये बार बार मुझे लिखना ना पड़े, ये जो पार्ट है, है ना, इसको मैं control D control D and मैंने हटा दी। अब न्यू टू डू सिंपल, मैंने ये डेटा यहाँ पे गेट करी। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ करूँ, and that is dot and then we have this stream, खत्म। तो जो एक परेशानी थी कि भाई अगर वो डेटा एम्प्टी रहा तो बेसिकली डॉट ट्रिम क्या करता है ना, अब अगर एम्प्टी छोड़ोगे तो फिर तो काम ही नहीं है, एंड एंड जितना भी अगर आप सिर्फ स्पेस दोगे तो भी उसको वो ट्रिम कर देगा। इट मीन्स अब इसकी जो लेंथ है वो ऑलवेज ज़ीरो होने वाली है, तो काम खत्म। आप में से मुझे अब भी कमेंट करके बताओ कि कितनों ने ये आइडिया सोचा था कि हाँ हम ट्रिम मेथड यूज़ करते हैं, कितनों ने ये सोचा होगा, ठीक है। मेरा काम हो गया वो, समझ रहे हो। अब मुझे यहाँ पे कंडीशन लगाना होगा, it's a to do not equal to zero. अगर वो जीरो के इक्वल नहीं है तो ही मुझे ये सारे ऑपरेशन जो है उसको परफॉर्म करने होंगे। मैं इसके अंदर इसको रख दे रहा हूँ, दिस इज इट। अब एटलीस्ट ध्यान से देखना, एटलीस्ट मैं अगर पहले तो एक एप्पल रख देता हूँ Add Todo. अब मैं जितना भी करते जाऊँ, और सॉरी यहाँ पे तो एप्पल ऑलरेडी है <laughs> बट ये देखो, okay something is going on कि uh, इसको मैंने रिफ्रेश नहीं किया लग रहा है। सो, अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं गाइस, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है। ये भले ही ना चले तो यहाँ पे हमारे पास लेंथ तो है, at least we have L E N G T H, ठीक है। अब ये करके देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि लेंथ पहले तो एक एप्पल तो ऐड करते हैं, वो करना ज़रूरी है। अब अगर मैं एप्पल हटा रहा हूँ, only space and add click कर रहा हूँ, and boom guys see now it's working. अब वो ऐड नहीं कर रहा है, ठीक है। आई जस्ट रियलाइज कि लाइक हम directly not equal to zero में नहीं लिख सकता था क्योंकि यहाँ पे वो मुझे एक एम्प्टी स्पेस आ रहा था खाली, समझ रहे हो। बट हाँ, अगर हम बात करते हैं उसकी लेंथ की, अगर वो जीरो के बराबर नहीं है, अगर जीरो नहीं है तो ही ऐड करो, अगर जीरो है तो मत करो ऑब्वियसली, क्योंकि अगर कुछ नहीं लिखा इट मीन्स उसकी लेंथ जीरो है। स्पेस का कोई काम नहीं, उसको तो मैंने यहाँ पे ट्रिम कर ही दिया था, right. So now this is at least एक प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया यहाँ पे। एंड आपने देखा वो तरीका है, करते जाना है, आपको पता चल जाता है कि अच्छा हम ये कर सकते हैं। ऑलराइट, ठीक है, चलो इतना मेरा काम हो गया, ठीक है। अब हमें वापस हमारे Local Storage पे चलना होगा। यहाँ पे हमें ये देखना है कि आ, मैं अब लेट्स से मैंगो लिख देता हूँ एंड ऐड करूँगा तो गाइस अभी भी सेम प्रॉब्लम यहाँ पे मिल रहा है कि गाइस वो एप्पल के बदले मैंगो को रिप्लेस कर दे रहा है, लेकिन मुझे एरे के फॉर्मेट में वो चाहिए था, एक के पीछे एक, एक के पीछे एक, ठीक है। तो अब मुझे देखो एरे तो मिल चुका है, एरे तो मैंने गेट कर लिया क्योंकि जो भी हम Local Storage पे सेट करें तो उसका डेटा मैंने यहाँ पे To-Do List बोल के ले चुका हूँ, जो कि एक एम्प्टी एरे है, एंड वहाँ पे मैं वो डेटा ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो मेरा न्यू टू डू होगा, मैं क्या करता हूँ देखो, ये अगर वो एम्प्टी नहीं है मतलब डेटा मुझे चाहिए, तो मेरा ये जो टू डू डॉट पुश है ना, सिंपल डेटा मुझे ऐड करना है, क्या करोगे इधर आप पुश करोगे, ये आप शिफ्ट करोगे, राइट, या आई गेस या अनशिफ्ट करोगे आप, बट मुझे डेटा एंड में ऐड करना है तो मैं पुश के साथ जाऊंगा एंड यहाँ पे मैं मेरा वो जो न्यू टू डू है वो ऐड कर दूंगा। तो मेरे डेटा पे जैसे ही कोई नया डेटा लिखता है, मैं उस एरे पे एक नया डेटा पुश कर रहा हूँ, ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। एंड then मैं अब यहाँ पे स्टोर कर रहा हूँ। तो अभी फ़िलहाल तो मैंगो है, मैं इसको एक बार रिफ्रेश करूँगा, मैंगो रहेगा ही रहेगा। एंड मैं एप्पल कर रहा हूँ and then add to do कर रहा हूँ, ठीक है। Add To-Do किया मैंने तो प्रॉब्लम यहाँ पे आ रहा है and list to do to do list value dot push is not a function मुझे बता रहा है। तो अब इसका भी मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ। ये तो सम, सिंपल सोल्यूशन है, uh, क्योंकि to do list dot push is not a function का मतलब ये होता है कि हमारा ये जो To-Do List वैल्यू है, ठीक है, ध्यान से देखना, मैं आ, ये जो मेरा पार्ट है यहाँ पे एक काम करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग। ये गाइस आज आपको ना बहुत मज़ा आएगा क्योंकि मैं बहुत धीरे एंड एकदम डीप में जाके आपको बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने type of to do list value कर दी है, ठीक है। मैं कंसोल पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे अगेन एप्पल लिख रहा हूँ एंड then add to, ये देखो क्या आया मुझे, स्ट्रिंग है। अब आप मुझे एक बात बताओ, स्ट्रिंग में डॉट पुश होता है? समझ रहे हो, स्ट्रिंग में डॉट पुश नहीं होता है, वो सिर्फ एरे में होता है। तो इसलिए वो बता रहा है भाई ये फंक्शन नहीं चलेगा। तो अब मुझे क्या करना होगा, ये जो न्यू टू डू दिख रहा है आपको यहाँ पे, इसके बदले ये जो एम्प्टी एरे था इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे पास कर दे रहा हूँ। Now this is an array, ये एक एरे है। अब समझ रहे हो फंडा किस तरीके से हो रहा है, ये एक एरे है हाँ, बट इसमें वो वैल्यू नहीं है जो वैल्यू मुझे चाहिए थी, जो बेसिकली यूजर ने अभी लिखा है। लेकिन हमें टेंशन नहीं लेना क्योंकि वो वैल्यू तो मैं अब यहाँ पे पुश कर रहा हूँ।
Local Storage से डेटा मैंने गेट की, अगर वो एम्प्टी नहीं है तो जो भी यूज़र ने टाइप की मैं हमारे उस एरे पे इसको ऐड कर रहा हूँ एंड then वो डेटा मैं यहाँ पे ऐड करा रहा हूँ। मेरा काम हो गया। मैं रिफ्रेश करूँगा, एलिमेंट पे मैं चल रहा हूँ एंड uh, कुछ तो प्रॉब्लम दिख रहा है यहाँ पे, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। This is it. So guys, ये पहली बात तो जो एस एस दिखाई दे रहा था उसको हटाइए। अब मैं आपको यहाँ पे चलता हूँ हमारे एप्लीकेशन पे, ठीक है। अब ये जो डेटा था ना, जो एक डिफ़ॉल्ट डेटा ऑलरेडी पड़ा हुआ है, उसका अब हटा दीजिए। Control S save, this is it. अब हमने डेटा हटा दिया है। अब मैं यहाँ पे चलूँगा फिर से एप्लीकेशन पे, ध्यान से देखना है ना, थोड़ा सा कम जूम करता हूँ। यहाँ पे मैं चल रहा हूँ, अब मैं एप्पल लिखूंगा। The moment मैं Add to Cart पे एप्पल करता हूँ एंड बूम गाइस सी, ये देखो मुझे एप्पल आ गया यहाँ पे। आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मुझे यहाँ पे मेरा एप्पल आ चुका है, ठीक है, क्योंकि अब मैं यहाँ पे एरे ऐड कर रहा हूँ एंड जो भी यूज़र ऐड करता है कुछ भी, तो मैंने यहाँ पे उसको तो पुश कर दी है इस तरीके से एंड डेटा मुझे मिल रहा है। अब मैं वापस एप्पल करूँगा। Now the best part ये है कि वो देखो बराबर मेरे एरे में वन बाय वन करके आ रहा है, जस्ट because हमने पुश मेथड यूज़ की है ना। And do you know what is the best part, the moment मैं रिफ्रेश करूँगा दो मेरे डेटा यहाँ से तो ऐड हो जाएगा, आई मीन डिलीट हो जाएगा, बट इन रियलिटी वो मेरे Local Storage पे अभी भी वहाँ पे पड़ा हुआ है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से एक काम कर सकता हूँ, जब भी हम फर्स्ट टाइम पेज पे विजिट करेंगे, Local Storage का जो डेटा मुझे मिल रहा है उसकी मदद से मैं बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लिस्ट दिखाना चाहता हूँ, ताकि जब भी कोई रिफ्रेश करे डेटा वहाँ से गायब ना हो। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, वापस एक न्यू मैं ऐड नहीं सो लिख देता हूँ, सो To-Do List, ठीक है। ये एक फंक्शन में चला रहा हूँ सिंपल, ठीक है। Add To-Do List के ऊपर मैं चलता हूँ, सो कॉन्स्ट, ये तो बहुत ईजी होगा To-Do List, यहाँ पे जस्ट मुझे उस डेटा को वहाँ पे दिखाना है, ठीक है। एंड ये जो मेरा सो To-Do List होगा, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मेरा ये जो डेटा है this one, ये जो To-Do List है इसको मैं वापस कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसके पास ही तो वो डेटा है ना, इसी में ही तो वो डेटा मुझे मिलता है। एंड अब मैं कुछ नहीं करूँगा, खाली जो मेरा To-Do List वैल्यू है डॉट फॉर ईच चला रहा हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है, इस तरीके से, या this is it. And खाली अब मुझे लूप चलाना है, जो भी मेरा करेंट टू डू होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड यहाँ पे पता है गाइस मुझे क्या करना होगा, मुझे वापस से ये जो डेटा दिख रहा है आपको, इसको मुझे कॉपी करनी होगी एंड मुझे यहाँ पे उसको पेस्ट करना होगा कि लाइक फॉर ईच ये जो करेंट टू डू है, जस्ट ये न्यू टू डू के बदले मुझे करेंट टू डू डाल देना है। दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अब जब भी कोई भी फर्स्ट टाइम पेज को लोड करेगा उसमें ये फंक्शन कॉल होगा, जिसमें मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे Local Storage से डेटा गेट कर रहा हूँ, ठीक है। एंड मैं डायरेक्टली उस पर मैंने फॉर ईच चला दी, क्योंकि वो तो एक एरे था, आप चाहो तो मैप चलाओ या आप डायरेक्टली फॉर ऑफ या फॉर इन लूप चला दो। एंड उसमें मैंने एक न्यू एल आई एलिमेंट क्रिएट की एंड जो मेरा करेंट टू डू है उसमें वन बाय वन वो एलिमेंट जो है ना वो मुझे मिलता है एंड मैंने वो इनर HTML में ऐड कर दी एंड मैंने उसको अपेंड कर दिया।
दिस इज़ इट. अब मैं चाहूँ जितना भी रिफ्रेश करूँ डेटा मुझे यहाँ पे मिलने वाला है, नो मैटर व्हाट। अब मैं मैंगो, मैंगो कर देता हूँ, ठीक है, मैं मैंगो कर रहा हूँ, Add To Do mango आ गया। एंड क्योंकि यहाँ पे भी मैंगो ऑलरेडी प्रेजेंट है तो मुझे मैंगो आ गया। तो ये तो मेरा काम हो गया, दिस इज़ इट, बहुत ही ऑसम। अब ये जो डेटा है मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं कुछ भी टाइप करके अगर ऐड कर दूँ तो वो डेटा वहाँ से चला जाए, वो हट जाए यहाँ से, एटलीस्ट एम्प्टी हो जाए ये। तो वो तो हम बहुत ईजिली कर सकते हैं, है ना। जब भी कोई Add To Do List पे करता है उसके बाद हम क्या कर रहे हैं कि मेरा ये जो वैल्यू होगा विल बी इक्वल टू, मैं एम्प्टी कर रहा हूँ। हाँ ऑल राइट गाइस, हम एम्प्टी नहीं कर सकते, फिर तो डेटा एम्प्टी हो जाएगा वो। एक काम करेंगे, लिस्ट डॉट वैल्यू जो है उसको मैं इक्वल टू इस तरीके से कर दे रहा हूँ। कंट्रोल एस सेव, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑरेंज। अब मैं Add To Do करूँगा एंड बूम गाइस, अब वो मेरा वहाँ से ऐड डिलीट हो गया, आई I mean mean, हट गया वो, मैं उसको, मैंने उसको एम्प्टी कर दी। तो कितना ईजिली मेरा ये तो काम हो गया। मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो भी डेटा वहीं पे प्रेजेंट है, but still there is one problem and अभी तक हमने डिलीट वाला तो टैकल नहीं किया है, हालांकि डिलीट वाला बहुत ईजी होगा। अब apple apple mango mango double double, ये डुप्लीकेट डेटा क्या कर रहा है, मुझे अब डुप्लीकेट डेटा नहीं चाहिए। अब आप मुझे एक बात बताओ, जैसे यहाँ पे अगर कोई सिर्फ स्पेस लिख रहा है या एम्प्टी छोड़ के जब Add To Do कर रहा है तो हमने उसको टैकल किया कि भाई वो मुझे नहीं चाहिए। अब उसी तरीके से अगर इस हमारे इनपुट फील्ड पे वो एक ऐसी वैल्यू को ऐड करना चाहता है जो ऑलरेडी प्रेजेंट है तो उसको भी मुझे ऐड नहीं करना है, डुप्लीकेट वैल्यू मुझे नहीं चाहिए। अब आप मुझे बताओ कैसे आप ये कर सकते हो। यही चीज़ है जो अब आपको सोचना है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि हम एरे के साथ खेल रहे हैं, मेरे पास एक एरे है, उसमें डुप्लीकेट डेटा है, अब मुझे वो डुप्लीकेट डेटा नहीं चाहिए जब मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे भी अब आप दो तरीके से इसको कर सकते हो। पहला तो ये कि आप कभी डुप्लीकेट डेटा को ऐड ही करने मत दो, मतलब अगर डुप्लीकेट डेटा लिखा तो Add To Do वाला फंक्शन ही मत चलाओ, या तो अगर फंक्शन चल भी गया तो फिर आप Local Storage में ऐड करने से पहले वो डुप्लीकेट वैल्यू हटा दो। तो दो तरीके समझ गए ना। पहला तो या तो यहाँ पे आप डेटा द मोमेंट डुप्लीकेट मिल गया तो Add To Do function ही मत चलने दो, तो वो ऐड होएगा ही नहीं कभी Local Storage पे। अगर वो Add To Do पे आपको कुछ नहीं करना, चेक नहीं करना, हाँ लेकिन Local Storage पे डुप्लीकेट डेटा नहीं जाना चाहिए, तब वहाँ पे आप डुप्लीकेट डेटा हटा के फिर ऐड कर दो। तो दो तरीके हैं। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ कि Local Storage पे ऐड करने से पहले, आई मीन यहाँ पे Add To Do पे क्लिक करने दो, लेकिन Local Storage पे डुप्लीकेट डेटा ऐड नहीं होना चाहिए। तो वो तो बहुत ईजी है, आप सोच भी नहीं सकते। देखो कैसे आ, करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं, ठीक है, आप फिल्टर की मदद से कर सकते हो, लेकिन एक सिंपलेस्ट तरीका तो ये होगा कि जब आप डेटा पुश कर रहे हो उसके बाद आप क्या करो, ये आपका जो To-Do List वैल्यू है विल बी इक्वल टू, हमारे पास एक न्यू सेट करके एक मेथड है जिसमें अगर आप इस तरीके से न्यू एंड देन आपका एस कैपिटल होगा, सेट मेथड यूज़ करते हो एंड वहाँ पे अगर आप वो जो एरे है उसको पास कर देते हो and in my case it's To-Do List value, तो अब ये क्या करेगा, जितने भी डुप्लीकेट वैल्यूज है उसको हटा के जो ओरिजिनल तो मैं क्या बोलूँ बट यूनिक वैल्यू से रिटर्न कर देगा एंड वही यूनिक वैल्यूज मेरे Local Storage पे ऐड होगा। तो ये एक तरीका था। मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, मैं इसको हटा रहा हूँ, रिफ्रेश करूँगा नहीं मिलेगा। So it's a apple, so it's मैं चलता हूँ यहाँ पे मैंगो, ठीक है, it's a mango and add to do. मैं यहाँ पे चलता हूँ grapes, I know spelling wrong है बट ठीक है। अब अगर मैं एप्पल पे चलूँगा दो ये ऐड होगा, आई I mean mean, कोई वैलिडेशन हम नहीं कर रहे, वो Add Todo के अंदर जाएगा, लेकिन Local Storage में ऐड होने से पहले ही वो फिल्टर आउट हो जाएगा एंड ऑल राइट, वो फिल्टर आउट हो जाना चाहिए था बट हुआ नहीं। मैं एक चीज़ ये दिखाना चाहता हूँ कि ये देखो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो इन रियलिटी ये देखो, एक सेकेंड, मैं अगर यहाँ पे दिखाऊँ रियलिटी आपको, आप देख पा रहे हो अभी जस्ट मैंने जो लिखा मेरे यूआई पे तो दिख रहा है बट मेरे Local Storage पे वो सेव नहीं होगा। फिर से अब मैं मैंगो भी लिख रहा हूँ एंड मैं ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे तो ऐड हो जाएगा क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि मेरे Local Storage पे वो ऐड हो, ये देखो, लेकिन Local Storage पे ऐड नहीं होगा। अब इसका बेस्ट पार्ट है कि द मोमेंट आप रिफ्रेश करोगे आपको वही डेटा मिलना है जो आपके Local Storage पे होगा, तो आपको ऑलवेज यूनिक वैल्यू मिलेगा। ये एक तरीका था, बट इस तरीका में प्रॉब्लम वही है कि आई मीन जब भी हम लिखेंगे तो डेटा यहाँ पे तो मिल ही रहा है, तो मुझे यहाँ पे भी डेटा नहीं चाहिए। तो वो जो सेकंड तरीका मैंने आपको बताया था कि जैसे मैंने सर्च को टैकल की उसी तरीके से जब भी यूजर यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू लिखता है तो भाई वो AddToCart पे क्लिक ही नहीं होना चाहिए, आप समझ रहे हो। तो वो अब हम कैसे करेंगे, देखो ये एक ऑब्वियसली ये एक तरीका है जहाँ पे हमने सर्च का फाइंड आउट किया। अब कोई भी एरे में आपके पास एक एरे है एंड हमारे केस में फ़िलहाल वो ये है, इस एरे में अगर डुप्लीकेट डेटा या कोई भी डेटा प्रेजेंट है या नहीं, ये आप कैसे पता लगा सकते हो। चलो डुप्लीकेट रहने दो, मैं आपको कल के दिन एक वैल्यू देता हूँ, लेट्स से ग्रेप्स। ग्रेप्स इस एरे के अंदर प्रेजेंट है या नहीं आप कैसे चेक कर सकते हो। एंड अगर आपको डाउट आ रहा है तो let me tell you one thing, इस वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छी तरीके से एरे के टाइम में एरे को सर्च कैसे करना है, एरे को फिल्टर कैसे करना है, एरे में कर्ड ऑपरेशन कैसे करना है। फिलहाल हमारे इस केस में सर्च वाला काम आने वाला है कि अब हम सर्च कैसे कर सकते हैं, ठीक है। How to Search in array in JavaScript, let's check it out. यहाँ पे हम देख लेते हैं कुछ बता रहा है, या तो आप फाइंड यूज़ कर सकते हो, या फाइंड इंडेक्स, या इंक्लूड्स, या सम, या इंडेक्स। अब एक चीज़ तो गारंटी है, इंडेक्स की तो मुझे कोई नीड नहीं है, यहाँ पे भी मुझे कोई इंडेक्स की नीड नहीं है, है ना। फाइंड में भी आप कंसिडर कर सकते हो, बट द बेस्ट पार्ट है कि यहाँ पे एक इंक्लूड्स है जिसमें बस मुझे एक डेटा पास करना है। क्या उस एरे में वो डेटा इंक्लूडेड है या नहीं, प्रेजेंट है या नहीं, ट्रू या फॉल्स, ये आपका रिटर्न वैल्यू देता है, ठीक है। तो मैंने कहा ना इतने सारे तरीके आपको वन बाय वन चेक करना है कि कौन सा आपके लिए बेटर है। तो इसी तरीके से गाइस वो आपका काम करता है। यहाँ पे आपको अब एंड यूज़ करना पड़ेगा, और यूज़ नहीं करना, एंड यूज़ करना, मतलब जीरो भी होना चाहिए एंड साथ ही साथ वो डुप्लीकेट भी नहीं होना चाहिए। आई मीन जीरो भी नहीं होना चाहिए, डुप्लीकेट भी नहीं होना चाहिए। तो सिंपल है, वी हैव दिस हमारा To Do list value, right. ये हमारा एक्चुअल वैल्यू है एरे जो हम Local Storage पे सेव कर रहे हैं एंड वहीं से गेट भी कर रहे हैं। तो To Do list value हमारी वो वैल्यू जो हम गेट कर रहे हैं, हमारा एक्चुअल एरे, एंड यही डेटा हमें दिखाना है। तो अगर इस एरे के अंदर हमारा ये जो Local Storage से मैंने गेट की, इसके अंदर अगर आपका वो डेटा जो है इंक्लूड्स, यहाँ पे अब आपको ये जो न्यू टू डू है वो पास कर देना है। This is it. अब आपके एरे में अगर वो डेटा ऑलरेडी प्रेजेंट है तो भाई वो कभी इसके अंदर जाएगा ही नहीं। कितना ईजी है राइट, कि आपके एरे में अगर वो डेटा प्रेजेंट होगा तो, बट हमें क्या चाहिए, अगर वो प्रेजेंट नहीं होगा तो, that's why we have this not operator. ध्यान में रखिए एक नॉट ऑपरेटर मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। One more time, here we have on not operator guys, this is it. मतलब हमारे वो एरे पे अगर वो डेटा प्रेजेंट नहीं है तो ही ऐड करना, वरना मत करना। दिस इज इट, हमने दो तरीके से कर लिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ। अब देखना, अब अगर मैं एप्पल पे क्लिक करता हूँ एंड Add Todo करूँगा, डेटा ऐड नहीं होगा एंड यहाँ पे भी ऐड नहीं होगा। अब इससे एक चीज़ ज़रूर है कि यहाँ पे अब इसकी अब आपको नीड में भी नहीं पड़ेगी। बोलो क्यों? क्योंकि ऑलरेडी डुप्लीकेट डेटा को तो आपने पहले ही रिमूव कर दिया, तो यहाँ पे कभी वो डुप्लीकेट यूनिक वैल्यू वाला कोई फंडा ही नहीं होगा ना, राइट। अब मैं फिर से एप्पल लिख रहा हूँ तो मैं Add Todo कर रहा हूँ, ये देखो वो कभी यहाँ पे होगा ही नहीं, वो इस तरीके से, समझ रहे हो। बट फिर भी ये लाइन रहने दीजिए, बट आपको पता चल गया वंस ये लिख देते हो तो अब इसकी नीड नहीं पड़ती है, ठीक है। तो हमने बहुत कुछ देख ली, ऐड देख लिया, सब कुछ हो चुका, बचा एक चीज़ है एंड दैट इज़ अब आपको डिलीट करना है। इसको डिलीट करने का एक तरीका है, मैं आपको बताता हूँ। मैंने आपको कहा था we have this event delegation, जो एक एडवांस JavaScript डेवलपर्स को मालूम होता ही होता है। एडवांस JavaScript डेवलपर्स या जो भी आप कह लीजिए, वो क्या करते हैं ना, एक तरीका तो सिंपल है फिलहाल हमारे इस केस में, ये हमारा एल आई जब क्रिएट हो रहा है, यहाँ पे आप एक इवेंट कॉल कर सकते हो कि L I dot add event listener, कि जब भी कोई इस पर्टिकुलर एल आई को क्लिक करे हम उसको रिमूव कर दें, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप आपके दिमाग में ये चाहिए कि मैं इतने सारे लिस्ट में किस लिस्ट को क्लिक कर रहा हूँ, मुझे सिर्फ उसको डिलीट करना है, उसको फिल्टर आउट करना है। एंड वहाँ पे उसके लिए गाइस आपके पास ऑप्शंस आता है, बेसिकली फिल्टर 99% केस में वो हम यूज़ करते हैं।
तो अब मैं क्या करूँगा ना, ऑब्वियसली मेरा ये जो डेटा है वो किसके अंदर है, we have this inside our To Do list. तो इंस्टेड ऑफ लाइक सभी को इवेंट ऐड करने से बेटर क्यों ना मैं पेरेंट को एक इवेंट ऐड कर दूँ। एंड बाय डिफॉल्ट अगर कोई भी चाइल्ड क्लिक करेगा with the help of event propagation जिसमें bubbling face from bottom to top जाता है, तो वो इसको हिट कर देगा। तो अब आप सोचो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है गाइस। मैं let me tell you, event delegation use करेंगे एंड ये भी ईजी होगा। अब मैं आपको बताता हूँ, हमने ऑलरेडी हमारे जो To-Do List है उसका डेटा मैं गेट कर चुका हूँ, ठीक है। डायरेक्टली तो <laughs> मैं लिख नहीं सकता, uh, ये I guess हमने already To Do List get कर ली है। डॉट ऐड इवेंट लिसनर, ठीक है। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, जब भी कोई इस पर करेगा क्लिक तो मुझे एक फंक्शन कॉल करना है, ठीक है, जिसका नाम होगा रिमूव टू डू एलिमेंट या To-Do List, कुछ भी आप लिख दीजिए, To-Do List ही लिख देते हैं, ठीक है। एंड या इस पर ना मुझे एक इवेंट ऑब्जेक्ट पास करना है ताकि मुझे ये पता चले कि इतने सारे लिस्ट में हमने या बेसिकली यूजर ने किस लिस्ट को क्लिक किया है। एंड यहाँ पे डबल हो गया इसलिए ऐसा दिख रहा है, चलो ठीक है। अब ये जो रिमूव To-Do List है, अब सो टू डू के नीचे मैं चल रहा हूँ, const remove To Do List, ठीक है। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ इस तरीके से एंड यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड एक इवेंट पास ले रहा हूँ। बेसिकली इवेंट इसलिए ले रहा हूँ ताकि मुझे ये पता चले कि मैंने आई मीन यूजर ने किस इवेंट को क्लिक किया था, ठीक है। This is it. अब मैं यहाँ पे चल रहा हूँ कंसोल पे, ध्यान से देखना, अगर मैं ग्रेप्स पे क्लिक करता हूँ तो गाइस देखो मुझे इतना सब कुछ आ रहा है। एंड एक काम करता हूँ, इवेंट के बदले डॉट टारगेट भी ऐड कर देता हूँ, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अब मैं मैंगो पे क्लिक कर रहा हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए मुझे पता चल गया कि मैंने किसको क्लिक किया था। मैंने इवेंट आई मीन लिस्ट पे तो ऐड ही नहीं की, मैंने डायरेक्ट पेरेंट को ऐड दे दिया like event. And this is your event delegation and ये बहुत जगह काम आता है। And by the way again मैंने यहाँ पे इवेंट डेलीगेशन बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया, चेकआउट कर सकते हो आप, है ना, आपको टाइमलाइन मिल जाएगा। तो मुझे ये तो मिल गया एंड मुझे यहाँ पे अब वैल्यू मिल रहा है एंड मेरे पास ऑलरेडी मेरे इफ यू रिमेंबर ये वैल्यू है, कहने का मतलब event dot target dot text content अगर मैं करता हूँ तो अब मुझे सिर्फ उसकी वैल्यू मिलेगी एंड ये वही वैल्यू है जो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है। If you remember see here we have already this value. क्यों ना वो जो वैल्यू है एंड Local Storage पे जो वैल्यू दोनों को मैं मैच कर रहा हूँ, अगर जो वैल्यू मैच हो गया उसको छोड़ के बाकी एरे डेटा मुझे दिखा दो, गेट करो हाँ बाकी को, ठीक है। तो सुनने में थोड़ा सा कैसा लगा होगा आपको, बट मैं आपको बताता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो ये जो वैल्यू है इसको भी मैंने यहाँ पे रख दी कंसोल पे और मैं क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो कि मुझे वो डेटा आ रहा है यहाँ पे। आई I mean mean, कहने का मतलब है कि मुझे मेरा जो Local Storage का जो डेटा है उसको मैं गेट कर पा रहा हूँ, ठीक है। एंड ये क्या है, आपका एक एरे है। तो अब हमारे लिए बहुत ईजी होगी, हमारे पास एरे भी है, मेरे पास डेटा भी है, तो कितना ईजी होगा। ये जो मेरा To-Do List वैल्यू है Updated To Do list values, updated to do list लिख देता हूँ, will be equal to to do list value dot filter, ठीक है। एंड आप देखो बहुत ईजी होने वाला है, एंड that is कि मेरा इसमें जो भी करंट टू डू होगा, करंट टू डू की जो वैल्यू होगी, है ना, सो करंट टू डू की जो वैल्यू है अगर आ, वो मैच करता है मेरे इस वाले डेटा से, इसको मुझे ई डॉट ये जो भी है मैं यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ, आप चाहो तो इसको एक वेरिएबल पे डाल के ऐड कर सकते थे। अगर ये इससे मैच हो गया तो डेटा रिटर्न करो, है ना। इस केस में क्या होगा ना, मुझे सिर्फ वो डेटा मिलेगा जो इससे मैच हो गया, मतलब जिसको मैंने क्लिक की थी मुझे वही डेटा मिलेगा। ये देखो मुझे मैंगो आया, ये देखो मुझे ग्रेप्स आया, बट यहाँ पे मुझे इसका ठीक अपोजिट करना है, जो मैच हो गया उसको छोड़ के बाकी डेटा दिखाओ ना, ताकि वो मेरा एक अपडेटेड डेटा होगा एंड उसको वापस मैं मेरे Local Storage पे अपडेट कर दूंगा, राइट। तो इंस्टेड ऑफ ये डेटा मैं यहाँ पे नॉट ऐड कर दूंगा। द मोमेंट मैंने नॉट ऐड कर दी, अब मैं मैंगो पे क्लिक करता हूँ तो मुझे एप्पल एंड देन ग्रेप्स मिला। अब ये डेटा जो है मुझे Local Storage पे ऐड करना है ताकि वो Local Storage का डेटा मैं वापस गेट करके उसको यहाँ पे रेंडर करा सकूँ। तो मैं क्या करूँगा, डेटा तो मुझे मिल गई, अब बस मुझे करना होगा ये कि we have one function if you remember and that is to add to cart वाला, Add To Do, ये जो भी है, ये देखो ना हम यहाँ पे वही तो कर रहे हैं, ऑल राइट, इसके नीचे होगा बेसिकली वो यहाँ पे, ये देखो अब डेटा तो अपडेट कर दी जब मैं रिमूव कर रहा था, तो मैं क्यों ये डेटा रखूँ, मैं अब मैं ये अपडेटेड डेटा, अब मेरे इस अपडेटेड डेटा पे क्या होगा, जिस एलिमेंट पे मैंने क्लिक की थी उसको छोड़ के बाकी का डेटा मुझे मिलने वाला है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, मैं ग्रेप्स पे क्लिक कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे अब वो ग्रेप्स नहीं है, बट इन रियलिटी यहाँ पे कुछ हुआ नहीं, बट मेरे Local Storage से वो डिलीट हो चुका है। द मोमेंट मैं रिफ्रेश करूँगा वो डेटा चला गया। बट अभी एक प्रॉब्लम अब ये है कि जब मैं क्लिक करता हूँ ऑन द स्पॉट मुझे वो डिलीट हो जाना चाहिए, ना कि एक बार रिफ्रेश करने के बाद। तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, देखो आ, करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं। मेरे पास एक तरीका पड़ा है, ठीक है। आ, आप डायरेक्टली ये जो आपका शो To-Do List है, बेसिकली ये जो फंक्शन है जो बाय डिफ़ॉल्ट आपका कॉल होता है बार बार, आप वो यहाँ पे रख सकते हो, राइट, इस तरीके से कॉल कर सकते हो। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, अब मैं वापस एप्पल तो काम नहीं करेगा, ऑरेंज, ठीक है, मैं ऐड कर रहा हूँ तो ऑरेंज आ गया, ठीक है, नो प्रॉब्लम। मैं मैंगो पे क्लिक कर रहा हूँ, ये देखो गाइस क्या हुआ, डिलीट होने के बदले जो डेटा ऑलरेडी वहाँ पे प्रेजेंट था वो भी इसमें ऐड हो गया। बट हाँ, अब अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो वापस वही डेटा आएगा जो मुझे चाहिए था, तो ये डेटा भी काम नहीं कर रहा है। सो, यहाँ पे हम पता क्या कर सकते थे, यहाँ पे मेरा ये जो फॉर्म है, ये जो मेरा डी वे To-Do List, इसको क्यों ना अगर मैं एकदम हटा दूँ, आई मीन ऐड करने से पहले मेरा जो To-Do List डॉट उसके अंदर का जितने भी इनर HTML उसको मैं अगर एम्प्टी कर दूँ तो अब इससे होगा पता क्या, orange and then mango, ठीक है। अब द मोमेंट मैं ऑरेंज पे क्लिक करता हूँ, देखो मेरा काम हो गया। बट प्रॉब्लम क्या होता है यहाँ पे कि मेरा जो डेटा है द मोमेंट मैं कुछ भी लिख रहा हूँ अब यहाँ पे ध्यान से देखना, ये जो डेटा अगर मुझे एक को भी डिलीट करना रहा ना, ये पूरा का पूरा रेंडर होता है। देखा आपने क्या हुआ, ये पूरा का पूरा रेंडर हो रहा है, जो कि बहुत फालतू है। ये, ये, ये नहीं करना है आपको। तो ये जस्ट मैंने बताया डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते करने के। आप मैंने पहले यही किया था, लेकिन मैंने और ऑप्टिमाइजेशन पे रिसर्च की एंड मुझे पता चला एक बच्चों वाला इवेंट हमें अब मिलता है भाई, एंड दैट इज़ कि आपका ये जो करंट कॉन्टेक्स्ट है उसकी वैल्यू तो मुझे मिल रही थी। अरे भाई जब आप ऐड कर रहे हो Local Storage पे, तो उसके बाद आप जो है वो जो करंट कॉन्टेक्स्ट की वैल्यू को डॉट रिमूव कर दो, ठीक है। हालांकि आप ये आई गेस, एक बार मैं करके देखता हूँ, ठीक है, ये काम नहीं कर रहा, ये काम करते हैं हम, let current to do will be equal to ये जो पार्ट है, दिस इज इट। अब ये जो करंट टू डू है मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ ताकि थोड़ा ईजी हो जाए, है ना। एंड यहाँ पे अब इतना लिखने की नीड नहीं है, just current to do dot remove, this is it, मेरा काम हो गया। अब आप सोच नहीं सकते कितना ईजी होगा, ये देखो। एंड गाइस डिलीट तो हो नहीं रहा है, मैं रिफ्रेश करूँगा तो उसके बाद जाके हो रहा है। तो एक प्रॉब्लम पता क्या है, हमें context, I mean text context यहाँ पे मिल रहा है, इसकी नीड नहीं, हमें जस्ट उस टारगेट को डिलीट करना है, कंप्लीट एल आई को, ना कि सिर्फ उसके अंदर की जो वैल्यू है उसको, राइट। सो डॉट यहाँ तो मुझे अब टेक्स्ट कंटेंट uh, लिखना ही पड़ेगा। एंड हाँ, अब यहाँ पे जो है मैं डायरेक्टली उसको डिलीट कर रहा हूँ, मेरा जो भी एल आई होगा। So it's a orange, it's a banana. And ध्यान से देखना, मैं फॉर्म पे चल रहा हूँ, डीप पे चल रहा हूँ। अब ये ना सिर्फ सपोज सिर्फ ऑरेंज है ना, तो सिर्फ ऑरेंज को ही डिलीट करेगा। दिस इज इट, हो गया मेरा काम। कितनी ईजीली गाइस हमने इसको कंप्लीट कर ली है। चाहो अब मैं जितना भी रिफ्रेश करूँ, अब मैं कुछ भी लाइक एम्प्टी तो कभी होगा नहीं, जो मेरा डुप्लीकेट डेटा है वो भी होगा नहीं। एंड स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताया कैसे हम इसको अचीव कर सकते हैं, एंड सारा डेटा मैंने आपके समक्ष यहाँ पे रख दिया। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। आपको कैसा लगा let me know in the comment section. And believe me guys, हमारा जो वर्ल्ड बेस्ट JavaScript Course है बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला, बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। तो आ, मैं चाहता हूँ प्लीज़ आप मेरी हिम्मत बढ़ाएं इस वीडियो को एक लाइक करके, दोस्तों के साथ शेयर करके। एंड आपकी एक्सपेक्टेशन कैसा है let me know in the comment section, ठीक है। या कुछ आप एक्स्ट्रा देखना चाहते हो या इस To-Do List में और कुछ ऐड करना चाहते हो तो let me know in the comment section, मैं जरूर काम करूंगा। सो या guys, next target is 7 lakh subscribe, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.